हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास भी कम्प्यूटर या फिर लैप्टॉप है और उसके अंदर आपका जो ब्लूटूथ है वो शो नहीं करा रहा है यानि नीचे की तरफ आपका जो ब्लूटूथ उप्सन है वो नहीं दिख रहा है तो इसको हम ठीक कैसे करें आई आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं यहां पर मैं आपको तीन से चार तरीके बताने वाला हूँ और आप इन तरीकों को फोलो करें और आपकी दिखकत ठीक हो जाएगी तो कौन-कौन से तरीके हैं वो आईए जानते हैं सबसे पहला तर जाएगी अगर इस तरीके से काम ना बने तो यहाँ पर आप दूसरा तरीका फॉलो करें आपको विंडो बटन प्रेस करना है सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाएए और यहाँ पर आपको मिलेगा एक उप्षन यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर मिलेगे वाना नीचे के तरफ मिल जाएगी तो सबसे पहले अपना ब्लूटूथ चालू करें और ओर उपके कर दीजिए आपको जब ब्लूटूथ का आइकन है वो नीचे के तरफ शो होने लग जाएगा आप देख सकते हैं अगर तब भी शो नहीं होता है तो दूसरा तरीका follow करें दूसरे तरीके माँ क्या करना है दूसरे तरीके के लिए आपको this PC यानि my computer open करना है और open करने के बाद आपको नीचे task बार पे right click करना है task बार पे नीचे की तरफ right click करें और यहाँ पे आपको मिलेगा task manager इस पे click करें फिर आपको यहाँ पे मिलेगा एक option तो यहाँ पे आप search करें window explore वरना नीचे की तरफ आपको यह option मिल जाएगा तो window explore पे आप right click करें और यहाँ पर आपको बिलेगा री स्टार्ड री स्टार्ड पर किलिक करें थोड़ा सा वेट करें और आपका जो Bluetooth का आइकन है वो नीचे की तरफ शो होने लग जाएगा तो आप चेक कर लीजिए तो यहाँ पर आपका दिक्कट ठीक हो जाएगी पर इस तरीकी से भी काम ना बने तो यहाँ पर आप तीसरा तरीका फोलो करें कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो Bluetooth का आइकन है वो इस वाले आप्शन में हाइड हो जाता है तो इस पर किलिक करें इस पर किलिक करने के बाद आपके जो भी एक्स होंगे वो दिखा देंगे तो यहाँ पर हमारा Bluetooth आ चुका है आप इससे उठा के बाहर की तरफ कर लीजिए तो आपका जो Bluetooth का आइकन है वो यहाँ पर शो हो जाएगा पर अगर इस तरीके से भी काम ना बने तो यहाँ पर आप विंडो बटन प्रेस करें यहाँ पर आपको मिलेगा Services तो Services पहले Search कर लीजिए तो हम Services सर्च कर लेते हैं सर्वीश सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर एक उप्शन लूनना है जिसका नाम होगा Bluetooth Support Device तो यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं B से तो वो नीचे के तरफ आते हैं तो यह रहाँ Bluetooth Support Device आपको इस पर राइट क्लिक करना है यहाँ पर आपको मिलेगा Properties Properties पर क्लिक करें Properties पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पर आपके पास आएगा एक Option Startup Type आप इस पर आईए और इसे Manual पर Set कर दीजिए अब Like कर दीजी ओके कर दीजी और आपकी दिक्कर ठीक हो जाएगी पर अगर इस तरीकी से भी काम ना बने तो आप चौथा तरीका Follow करें चौथे तरीके के लिए आपको अपने This PC यानि My Computer पर Right Click करना है यहाँ पर आपको एक Option मिलेगा Manage, Manage पर किलिक करना है Manage पर किलिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पर आपके पास यह वाला Option आ जाएगा यहाँ पर आपको मिलेगा Device Manager Device Manager पर आपको किलिक करना है इदर की तरफ आपके स्पेक किलिक करना है इसपेक किलिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास कैसा रहा Option आ जाएगे अगर यहाँ पर आपको Bluetooth शो नहीं होता है तो आप खाली जगह पर दो तीन बार राइट किलिक करें यानि माउस का राइट किलिक करें और आपको यहाँ पर मिलेगा Scan for Hardware Change इसपे किलिक करें थोड़ा सा वेट करिए एक या डेड़ मिनट का और आपका जो दिक्कत है वो ठीक हो जाएगी और नीची की तरफ आपका जो Bluetooth का आइकन है वो शो होने लग जाएगा आप देख सकते हैं तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें